नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP Lekhpal bharti 2022 में। आज लखनऊ बेंच में कोर्ट में सुनवाई थी संशोधित आंसर की में कुछ प्रश्नों को लेकर के, और इसके पहले चार डेट लगी थी लेकिन चारों ही डेट पर केस पास ओवर हो गया था, सुनवाई नहीं हो पाई थी। और आज भी वही हुआ है, केस पास ओवर हो गया दोबारा से, पांचवी पांचवी बार ऐसा हुआ है। और आज एक बार फिर से हियरिंग नहीं हो पाई। इलाहाबाद हाई कोर्ट से जो मैटर डिस्पोज्ड ऑफ हुआ था 19234 में, उस मैटर में आप देखेंगे मामला डिवीजन बेंच में भी पहुंच चुका है और इधर लखनऊ बेंच में सुनवाई नहीं हो पा रही है। और अगर ये मामले इसी तरह से अभी जिस तरह से मामले चल रहे हैं और सुनवाई नहीं हो पा रही है, और एक केस जो इलाहाबाद कोर्ट से सुनवाई हो भी गई थी उसमें वापस से डिवीजन बेंच में मामला पहुंच चुका है, जब भी उसकी सुनवाई की डेट लगेगी तो इस तरह से ये महीना भी कोर्ट की सुनवाई में ही निकल सकता है। फिर आपका रिजल्ट कब तक आ पाएगा? सचिव सर ने बोला था कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपका रिजल्ट जल्द से जल्द डिक्लेयर कर सकें। पौने चार बजे के आसपास तीन बजकर बयालीस मिनट पर ये हमने एक स्क्रीनशॉट ली थी डिस्प्ले बोर्ड का। अगर आप देखेंगे तो three seven nine serial number का मामला सुना जा रहा था, आपका मैटर फाइव सिक्स फाइव पर था। चार बजे तक सुनवाई होती है कोर्ट में। ये देखिए अभी का करंट स्टेटस है, आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँच बजकर उनतीस मिनट छप्पन सेकेंड, दो मार्च। अगर आप यहाँ पर देखेंगे सेकेंड मार्च की डेट लगी थी आज की। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे केस का स्टेज अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो दो मार्च को भी केस पास ओवर हो गया है। इसके पहले भी चार बार हियरिंग नहीं हो पाई थी, केस पास ओवर हो गया था। अगर आप यहाँ पर देखेंगे थोड़ी देर पहले का केस स्टेटस था, सिक्सटीन्थ मार्च की डेट यहाँ पर दिखा रहा था, बट अभी बिल्कुल जस्ट का जस्ट पहले हमने चेक किया था वीडियो अपलोड के समय, जब ये वीडियो बना रहे हैं उस समय का, तो उस समय आप देखेंगे तो कोई भी उसमें डेट अभी नहीं दिखा रहा है। तो अभी इसको हम सिक्सटीन मार्च ही मान करके चलते हैं। आप सभी को पता है कि सेवन डबल सिक्स थ्री वाले मामले में आयोग की तरफ से जवाब लगाया जाना है और उसके बाद याची पक्ष की तरफ से रिजॉइंडर। जब ये दोनों कार्य हो जाएंगे उसके बाद ही फिर ये मैटर पर आगे सुनवाई होगी, मैटर डिसाइड होगा। साथ ही साथ दोनों पक्षों के अधिवक्ता भी उपस्थित होने चाहिए सुनवाई के दिन। अभी कुछ दिन पहले ही सचिव सर से मुलाकात हुई थी, कितना दिन हुआ, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट फरवरी की बात है, दो दिन पहले की बात है, बट आज कुछ हो नहीं पाया। तो ये कुल मिलाकर के UP Lekhpal bharti में आज की कोर्ट की अपडेट हो गई। इलाहाबाद हाईकोर्ट डिवीजन बेंच में जो मामला गया है उसके बारे में ऑलरेडी आप सभी को इसके सुबह वाले वीडियो में आज की ही डेट में बता चुके हैं। यहाँ पर देखिए दो भर्तियों को लेकर के और भी यहाँ पर अपडेट है। पहली भर्ती है बोरिंग टेक्नीशियन, सहायक बोरिंग टेक्नीशियन भर्ती। ये भर्ती भी पुरानी भर्ती है और एग्जाम हुए काफ़ी समय हो चुका है, रिजल्ट इसमें आना है। और एक भर्ती है mandi parishad 2018 की भर्ती है।
इसमें कुछ रिजल्ट पहले आ गया था, उसमें आगे की प्रोसेस की गई, उसके बाद बाकी की रिजल्ट बाद में आए थे, जैसे निरीक्षक की पोस्ट हो गए। और इसके बाद फिर रिजल्ट में कुछ विसंगतियां पाई गई। कमेटी बनाई जाती है, कमेटी जांच करती है और कई महीनों की जांच के पश्चात कमेटी की रिपोर्ट UPSSSC आयोग, शासन आदि जहां पर भी वो भेजी जानी है वहां पर भेजी गई है। और अभी उसमें हमने लगभग आज से महीना भर पहले, महीना डेढ़ महीना पहले हमने आपको अपडेट दी थी कि इसमें आप देखेंगे कि भर्ती रद्द हो जाएगी, इस तरह की भी बातें चल रही थी सोशल मीडिया आदि प्लेटफॉर्म पर, लेकिन भर्ती रद्द जैसी कोई भी चीज़ें नहीं है। अभी देखिए एक भर्ती और वेस्ट बंगाल वाला शिक्षक भर्ती है, अगर आप उसमें देखेंगे तो वहाँ पर 80% ओ एम आर सीट से छेड़छाड़ हुई है। vdo 2018 भर्ती में भी इसी प्रकार से आप सभी जानते हैं, उसमें बताने की आवश्यकता नहीं है कितनी छेड़छाड़ हुई थी ओ एम आर सीट से, वहाँ पर भर्तियाँ रद्द करनी पड़ी थी। वेस्ट बंगाल में शिक्षक भर्ती वो भी मामला कोर्ट में गया, कोई राहत नहीं मिली। vdo भर्ती में भी सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया, लेकिन कोई राहत नहीं मिली, दोबारा से परीक्षा करवाई जाएगी। बट इस भर्ती में इस प्रकार की शिकायतें नहीं मिली हैं, कुछ शिकायतें मिली हैं ओ एम आर सीट में छेड़छाड़ छेड़छाड़ की, तो उसमें दोबारा से रिजल्ट आने वाला है। आप लोग डीबी की डेट पूछते हैं और अभी यहाँ पर दोबारा रिजल्ट आने वाला है या जो भी उसमें शासन का निर्देश होगा। हालांकि भर्ती रद्द जैसी कोई भी जानकारी तो नहीं मिल पा रही है और उसमें जो चीज़ें पहले पता चली थी वही हमने आपको बताया था कि दोबारा से ही रिजल्ट इसमें आना है, ताकि जो कुछ भी विसंगति हो गई थी पहले वाले रिजल्ट में उसको दूर किया जा सके। तो फिलहाल में बिल्कुल भी लेटेस्ट की कोई भी अपडेट कन्फर्म जानकारी नहीं प्राप्त हो पा रही है कि कब तक इसमें आगे की प्रोसेस होगी। कुछ अभ्यर्थी mandi parishad 2018 भर्ती के अभ्यर्थी आप UPSSSC आयोग के सचिव सर से जाकर के जरूर मिल लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम केवल आपको जानकारी दे सकते हैं, अपडेट दे सकते हैं, लेकिन प्रयास आप सभी को करना होगा ताकि आपकी भर्ती जल्द पूरी हो। सहायक बोरिंग टेक्नीशियन भर्ती के अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। अब अगली नोटिस देखिए, और भी भर्तियों पर कार्य चलता रहता है। जैसे अगर आप देखेंगे करंट में कुछ भर्तियों की एग्जाम डेट को लेकर के उनकी शॉर्टलिस्ट की नोटिस हो गई, या फिर कुछ नए विज्ञापन को लेकर के, इसी तरह से कुछ और भी भर्तियां हैं, प्रोविजनल आदि है, तो उसी में आपकी भर्ती का भी कार्य चल रहा है। आगे कोई भी नोटिस आए, लेकिन आपके रिजल्ट को लेकर के आयोग की तरफ से नोटिस बहुत जल्द आएगी। अभी बिल्कुल आपको ये नहीं बता पाएंगे कि एक दिन, दो दिन, तीन दिन में आपका रिजल्ट आ जाएगा। जब बिल्कुल एक दिन, दो दिन शेष रह जाएगा तो आप सभी को कन्फर्म पता चल जाएगा कि किस दिन आपका रिजल्ट आ रहा है, लेकिन आपका रिजल्ट आने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और बोरिंग टेक्नीशियन भर्ती के रिजल्ट आने के बाद फिर mandi parishad भर्ती पर कार्य होगा। तो बिल्कुल करंट में आपको कोई भी कंफर्म जानकारी नहीं मिल पा रही है, ना ही आपको बता पा रहे हैं। बस इतना आप सभी जान लीजिए कि अभी फ़िलहाल में बोरिंग टेक्नीशियन भर्ती का रिजल्ट आना है और उसके बाद फिर mandi parishad भर्ती पर कार्य होना है। एक भर्ती और है जेई 2018 की, उसमें भी कुछ विसंगतियाँ आ गई है, दोबारा से एग्जाम आदि कराए जाने को लेकर के वहाँ पर जानकारी मिल रही थी। lekhpal भर्ती का आप सभी देख ही रहे हैं। बाकी कुछ पुरानी भर्तियों पर कार्य चलेंगे, कुछ पुरानी भर्तियों की एग्जाम डेट घोषित होंगे और कुछ नए भर्तियों के विज्ञापन आएंगे।
वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक करके शेयर कर दीजिएगा आप सभी, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी होगी समय समय पर आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी प्राप्त होती रहेगी। धन्यवाद।